हिमाचल परदेश जिस नूद दे बुमीवी कहा जानदा है इस था ते कई इतहासिक अते तार्विक मंदर वड़ी गिंती वेच मुझूधान लेकिन आज जसी तो नूद जिस मंदिर दे दर्शन दिदार क्राउंदे ले लेके जा रहे हां उत्ते पगवान श्रीक किशन दी अजी ही मूर्ती है जो राजस्थान तो चल के हिमाचल दे इस नूरपूर इलाके वेच आई आखिर ए मूर्ती के वे इस था ते आई इस सब जानन दे लई असी तो नूद लेके जा रहे हां उस नूरपूर ब्रज राई स्वामी दे मंदर यहां पे यह जो विग्रे क्रिशन जी का इसकी पूजा किया करती थी मीरा भाई चितोड कर में तो यहां के जो राजा थे राजा जगत सिंग वो गये थे चितोडगर के राजा के मुंदरन पर 1619 से 1623 की मद्दे में नौ वो गए थे चितोडगड के राजा के मंत्रन पर तो वहाँ पर जो अनको रहने के लिए कमरा दिया गया था उसके साथ में मंदिर को रात में मंदिर में गूँगरों की आवाधिये और भजन करतन की धुंजों थी वो सुनी थी राजा जी ने जब उन्हेंने मंदिर का दरबाजा खुला तो अंदर एक कौरत जो है भजन करतन करते हुए नाचते हुए दिखाई दिए हुए फिर जो प्रोहित वहां पे उसने बताया कि ये जो भजन करतन कर रही है नाच रही है ये मीरा बाई है और यह जो विग्डे ये मीरा बाई और क्रिशन जी का सबरूप एई है जब यहां से वापिस जाना है तो पहर में यही राजा जी से माग लिया था और लाके फिर उन्होंने अपने ही दरवार में यहां पे श्छाफित किया था यह दरवारे खास था राजा जी ता इसके आजना होगी वह पाउंक नीचे जहां पर भील ने शिकारी ने जो तीर मा रा था जिस स्थान पे लगा था वह स्थान चिर्फ इसी विग्डे में हुर कहीं अबगी यह मिरा जी द्वारा ही पुजा हुआ है तो मिरा जी ही इसी की पुजा कर दी थी तो इनके साथ जो है व पर दो तीन साल पर आये थे तो हमें ऐसे घर जाने के बाद लगए तो हमें एक रूटीन ही बन गया है इतना अच्छा लगता है यह लगता है यह लगता है कि ठाकुर जी खुदी कृपा करके बुला लेते हैं हम लोग एक दू बार पहले भी आ चुके और बहुत अच्छा लगता है यहां पर आखर और हमें लगता कि हम हर साल यहां पर एक एक बार तो आना चाहिए कि बहुत अध्यात्मिक शांती मिलती है में यह इतनी अटैच्मेंट लगती है कि जैसे ठाकु जी यहां पर इस्वाह जी के हैं और यह नूरपूर के जो राजा थे वहां से लेकर आए थे यहां उनके साथ आए थे सबसे मन में बड़ी इच्छा थी दर्शन करनेगी तो हर साल बढ़ा बहुत मन करता है तो इन दिनों में हमाते हैं जी यह हमारी तीसरी विजिट है और बड़ा अच्छा लग जी का मंदिर है और यह बड़ा एतिहासिक मंदिर है यहां हर मंदर में क्रिशन जी के साथ राधा की मूर्ति पाई जाती है लेकिन यह एक ऐसा मंदर है जो कि जिसके साथ मेरा बाई बिराजमान है जो यह मंदर बड़ी मानित है इस मंदर की बड़े दूर-दूर से हर परा और यहां मंदर में एक ट्रस्ट बनी है कफी समय, 4-5 साल पहले ट्रस्ट बनी थी ट्रस्ट बनने के बाद मंदर में बहुत ज़्यादा ड्वैल इन्हों ने किया है ट्रस्ट बालोंने और मंदर की यो दशा है उसको निखा रहा है इन्होंने बड़े अच्छे डंग से और बड़े अच्छे डंग से कार्या चला हुआ है। अर इत्वार को यहां मंदर टोस्ट की और से लंगराया जाता है। यो कि मंदट रस्प ने निर्णे लिया था, अच्छा लग रहा है, दूर से श्रदाल लुआते हैं, उनके लिए लंगर की विवस्ता यहां की गई है, बड़ा अच्छा लगता है, और यहां हमारे सुबे शाम दो टैम यहां बजन किरतन होता है, जो कि शेहर के लोग और बा कि मेटी अगस्त दो हीर अठाना को बनी थी और उसके बाद जो मंदर के कालें वो कुमेटी की देखरें में और इसमें जो टिहार जो मना जाते हैं, वोली का उस्व हमारे जनमेश्मी जो है, वो स्ट्रेट लेवल की जनमेश्मी और बहुत ही हर्षोला से मना जाती है, और बहुत तड़ाद में लोग यहां पे आते हैं, और आए दिन कोई न कोई इतिहार यहां पे चला जाता है, जैसे बसाक्ती है, मगर सकनाती है, वो भी हम बहुत ही दूंडाम से मनाते हैं, और हर रवी बाद को यहां पे लंगर काई हो यहां जो है, वो कुमेटी आदा किया ता ऐसी ब्रेजराय स्वामी दा ओ मंदर जिते पगवान श्री कृष्ण दे नाल मेरा वाई दी मोर्ती गराज माने नुर्पूर्तों जतिन शर्मा न्यूज एटी नेटवर्ट